हेलो बच्चों, हम पढ़ रहे हैं प्रेमचंद जी के द्वारा रचित दो बैलों की कथा नामक पाठ। इससे पहले हम पहला भाग पढ़ चुके हैं, आज हम दूसरा भाग पढ़ेंगे। तो पहले, इससे पहले झूरी का साला जो है गाय बैलों को ले गया था और पुनः फिर वो वहाँ से भाग आते हैं और दोबारा फिर से वो आता है, दूसरे दिन फिर से झूरी का साला उनको ले जाता है और इस बार वो उन दोनों को मोटी रस्सियों से बांधता है और उनके सामने फिर से सूखा भूसा डाल देता है। बैलों को अपना ऐसा अपमान पहले कभी नहीं हुआ, ऐसा ध्यान आता है कि इस तरह का अपमान तो पहले उनका कभी नहीं हुआ। अगले दिन उन्होंने भी हल में जुतने से इनकार कर दिया। गया ने गुस्से से उनकी नाक पर डंडे मारे, पर वे टस से मस नहीं हुए और उल्टे हल लेकर भाग गए। रस्सी, हल, जुआ, जोत सब टूट गया। हीरा समझदार था, उसने समझाया कि इस तरह भागना व्यर्थ है, पर मोती जो है स्वभाव से थोड़ा गुस्सैल था। तो मोती कहता है अगर उसने मुझे मारा तो मैं भी मार दूंगा और एक दो को गिरा ही दूंगा। फिर हीरा उसको समझाता कि नहीं, ये हमारी जाति का धर्म नहीं है, अर्थात ये हमारे कार्य नहीं है। अगले दिन फिर से उनके सामने सूखा भूसा डाला जाता है, लेकिन आ, शाम के समय दिन जो शाम के समय जो भैरव की नन्ही सी बेटी थी वो दो रोटियां लेकर आई और उसने उनको रो, रोटियां खिला दी। रोटियां खा करके उन बैलों की आत्मा प्रसन्न हो गई, अर्थात उन्हें थोड़ा सा प्यार मिला और उस प्यार से ही वो खुश हो गए। और उन्हें पता चला कि लड़की की माँ मर चुकी है और सौतेली माँ बहुत परेशान करती है। उन दोनों का दर्द एक समान था। छोटी लड़की की माँ मर गई थी और वे हीरा और मोती दोनों अपने मालिक से बिछड़ गए थे, तो इसलिए वो एक दूसरे के दर्द को समझ सकते थे। दोनों फिर दिन भर काम करते, डंडे खाते, परंतु शाम को वही लड़की उन्हें रोटियां खिला करके अपना प्रेम प्रकट करती थी। अगली रात उन्होंने फिर से रस्सियां तुड़ा करके भागने की योजना बनाई, पर वे रस्सी को कमज़ोर करने के लिए उसको चबाने लगे क्योंकि रस्सी बहुत मोटी थी। परंतु उस नन्ही लड़की ने आकर उन दोनों की रस्सियां खोल डाली। वो देख रही थी कि दोनों बहुत प्रयास कर रहे हैं, तो उसने उन पर दया दिखाई और उस रस्सियों को उन्हें खोल दिया। लेकिन बैल लड़की के स्नेह के कारण न भाग सके। बैलों को ये डर था कि अगर कि, किसी को पता चल गया तो वो लड़की को मारेंगे, इसलिए वो वहाँ से नहीं भागे। लेकिन तभी लड़की ने क्या किया, ज़ोर ज़ोर से उसने शोर मचाना शुरू कर दिया कि दोनों फूफा वाले बैल भागे जा रहे हैं, ओ दादा उन्हें बचाओ, भागे जा रहे हैं, दौड़ो जल्दी दौड़ो। इस तरह से वो चिल्लाने लगी और आवाज़ सुन करके गया आता है और गया हड़बड़ा करके भीतर निकलता है तो फिर वहाँ से उनको पकड़ने के लिए जाता है, लेकिन वो उनका पीछा करता है और उन्हें पकड़ नहीं पाता है। बैल भागने लगते हैं बहुत तेज़ और वो गांव पार करते हुए एक खेत के किनारे पहुंच गए और वहाँ पर जो सामने मटर का खेत था, दोनों को भूख तो बहुत तेज़ लगी थी। उन दोनों ने बहुत मटर खाए और जब पेट भर गया तो उन्होंने आज़ादी का अनुभव किया और मस्त होकर के उछलने कूदने लगे। बच्चों, आज हम इस भाग में केवल दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। आगे के जो भाग हैं, जो पार्ट हैं, उन्हें हम अगले भाग में पढ़ेंगे। धन्यवाद।